हमारा आज का लंच तैयार हो गया है आज हमने अरहर की दाल विद राइस टिंडे की सबजी लौकी का रायता सैलड इसमें मैंने खीरे की बोट बनाई है और ताजा आम का हींका चार इसको बस मैंने काटके नमक खल्दी लगा कि मिर्ची और हिंग मिला दिये और हम इसका चनी की रूटी के साथ आज इस टिंडर का मजल आज साथ में मैंने चनी की रूटी यां बनाई है उसको हम आज लंच में खाएंगे ये हमारा आज का लंच है आज हम लंच में अरहर की डाल बनाने वाले हैं अरहर की डाल बहुत पॉस्टेक होती है और एनिमया को भी दूर करती है और वेट कंट्रोल करने में भी मदद करती है तो आये अरेर की दाल बनाते हैं मैंने दो घंटे पहले दाल भिगो दी थी और ये उसी पानी में मैंने दो-तीन बार दाल को धूलिया था और जितने पानी में ये सोक हो गई थी उतना ही ये पानी है अब इसमें मैं दो टमाटर जो मैंने रफली चौप किये हुए थे उसमें डाल रही हूं और दो हरीमिर्च साबत और एक ग्लास दूर दूर डालने से दाल ये अच्छी लगती है और जल्दी पच्छती भी है ऐसा मैं सोचती हूं और मैं हमेशा इसी तरीके से बनाती हूं अब इसमें महल्दी डालें तोड़ी सी और थोड़ा नमक इसको अब हम ढकल लगाकर पका लेंगे अब हम दाल को एक तरफ बने देते हैं और दूसरी तरफ चावल बना लेते हैं यहां पर मैं चावल के लिए पानी गरम होने रख देती हूं और चावलों को तो मैंने दो गंटे पहले भी गोई दिया जब पानी में उबाल आ जाएगा तब हम चावल इसमें डालेंगे उबलने के लिए तब तक हम लौकी के रायते की तैयारी करते हैं लौकी को घिस लेते हैं पानी उबलने लगा है अब इसमें हम चावलों को डाल देते हैं तब तक हमने लौकी घिसके तैयार कर लिए आई तो थोड़ा पानी यूज करेंगी क्योंकि अगर पानी जाद हो जाएगा तो में लौकी नी चोड़नी पड़ेगी फिर लौकी के सारे पॉस्टिक तद तो नस्ट हो जाएगे तो हम थोड़ा बहुत कम पानी में इसको अबालेंगे बस हमें इसको एक सीटी आने तक उबालना है बहुत जल्दी उबलता है चावलों में उबलता वकत हमें थोड़ा नमक और दो चार भूंदी नीबू के रस्ती एट करनी होगी इसे चावल खिला खिला बनेगा बस चावल बनने को ही है हमारे तब तक हम सालिट की तयारी करते हैं हमने एक तरफ टिंडे की सबजी बनाई ही दी थी हमारे चावल हो चुके हैं अब हमें इनको छानना होगा ज्यादा अगर हमें देर यहां छोड़ दी तो यह ओवर कुक हो जाएंगे हम गरम चावलों में एक चमच घी मिला देंगे इसे हमारा चावल खिला खिला बना रहेगा हमारी दाल उबल चुकी है यह मैंने एक सीटी भी नहीं आने थी उससे पहले ही मैंने इसको बंद कर दिया था और बस अपने आप में यह स्ट्रीम हो दी गई यह दूर दनने के कारण ऐसी लग रहे है अभी बस हम इसको एकसा कर लेते हम इन टमाटर के बड़े बड़े पी दाल की कंसिस्टेंसी चेक करते हैं दाल की कंसिस्टेंसी ठीक है इसको एक तरफ उगलने और रख देते हैं ताकि यह अच्छे से घुट मिट जाए अभी घुटी मिटी नहीं है तो मैंने टमाटरों को अच्छा सा दबा के मैश कर लिया है आप चाहे तो ग्राइंड कर सकते हैं हमें अब दाल के लिए छौक तयार करना है उसके लिए हम सबसे पहले घी लेते हैं आप अब अपनी इच्छा नुसार जितना भी घी लेना चाहें ले सकते हैं मैं यह तीन मच ले रहें हम थोड़ी सी हींग जीरा जीरा कम चटकने के इंचिदार करेंगे स्वाद के इसाब से लाल मिर्च फिर हम यहां पर यह टमाटर का पेस्ट एट कर देंगे यहां पर हम हल्दी हमने अबलने में डाली थी लेकिन थोड़ी सी डाल देते हैं थोड़ा सा सूफा धनिया पाउडर यहां पर अगर आपको गरम मसाल अगर आप खाते हूँ तो एट कर सकते हैं मैं डाल को बहुत तीखा नहीं बना रही हूँ यहीं पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया आइट कर दिया यहां पर हम थोड़ा सा चाट मसाल आइट करेंगे बस मसाला भूँ चुका है अब अब इसमें डाल एक कर देदी हम डाल को बस दो-चार उबाल आने तक ही पकाएंगे क्योंकि हम पहली भी डाल को उबाल चुका है निकालने से पहले हम नमक चेक कर लेंगे क्योंकि हमने उबलते वक्ती नमक डाला था थोड़ा सा नमक जाएगा इसमें लौकी उगल चुकी है इसको हम ठंडा करकी फिर इसका रायता बनाएंगे अच्छा इसके पानी को निकालेंगे नहीं दही में इसी तरह डालेंगे आज हम खीरे की बोट बनाते हैं इसके लिए हम खीरे को घिस लेंगे दौनों तरब से इसों को ठालेंगे लेगल से लेके घ्च घमाड़ाते हैं अ यहां मैंने कुछ फल काट लिए कलर अच्छा देनी के लिए कुछ टमाटर भी थोड़ा सा काट लिया है मैंने अब इसमें हम खीरे में सबसे पहले थोड़ा से नमक डालेंगे जिसे कि नीचे सही टेस्ट आए हमें सालिट में नमक तभी डालना है जब खाना खाने के लिए ह आप अपने चाइस के साब से कोई भी फल रख सकते हैं मेरे पास तो जो एबिलिबल है मैं उनको ही कर रही हूं ग्रीन में ग्रीन अंगूर नहीं दिखेंगे हमें सारे ऐसे कंट्रास्ट फल ले लें कि जो अच्छे लगें देखने में बच्चे भी खाने को आकर्शित हों है थोड़ा खर्बूज इस टाइम अंगूर खर्बूज दर्बूज पपीता काफी आ रहा है जो भी एवलेबल हो घर में थोड़ा टमाटर जिसे कलर अच्छा हो जाएगा हमारा तो ज्यादा अच्छा लगेगा इसकी उपर भी हम थोड़ा नमक थोड़ी लाल मिर्श थोड़ा तीखट देने के लिए हमारा सालिक तयार है रंग बिरंगा हमने तही को फैट लिया है अब हम इसमें लौकी में लाएंगे और उसमें मसाले और हिंग जीरे का चौक लाएंगे यहाबर एक चमबच घी ले लेंगे इसमें थोड़ा जीरा फरोस्ते बकत हम रायते में नमक और काला नमक बलाएंगे ताकि दही खटा ना हो साथ में मैंने चनी की रूटियां बनाई है उसको हम आज लंच में खाएंगे यह हमारा आज का लंच है का लंच हम